पूरे राज्य में 9.77% मतदान हुआ है और ये सुखद संकेत है और जिस तरह से निर्वाच्वन विभाग भी कोशिश कर रहा था और दूजी जो नीजी संस्थाएं भी हैं वो भी कोशिश कर रही थी कि किसी तरह से मतदान बहुत अच्छा हो प्रतिशात अच्छा हो ताकि ये जो महापर्व कहा जाता है लोकतंत्र का महापर्व कि महापर्व अपने सही माहिनों में महापर्व बन जाए जहां सभी अपने मताधिकार का प्रयोग करें और उसी को देखते हो अभी का ये आंकड़ा है और उमीद की जा रहे ही कि मद्दान अब धिरे-धिरे बढ़ेगा क्योंकि एक सुबह का जो समय होता है वहाँ अपेक्षाकरत शेहरों की अपेक्षाकरत ग्रामिंट शेत्रों में बड़ी लाइने लग जाती है लोग चाते हैं कि जल्दी से मद्दान करके आ जाए और शेहरी शेत्रों में देखा जाता है कि आराम से मद्दान करेंगे छुट बाड़ी विदान सभाक्षेतर की आखड़े आप तक पहुचा रहे हैं, पुरे प्रदेश में जो आखड़ा है वे 9.77 प्रतिशत है और बाड़ी में 8.75 प्रतिशत ये अलग-अलग आखड़े आ रहे हैं और लगातार प्रदेश में मतदान गती पकड़ रहा है, मैलाओं का उत्सा ज्यादा देखा गया है बड़े बड़े नाम भी आ रहे हैं जिसमें गजिन्दुशिंग शेखावत के इंदर मंत्री उन्होंने जोदपूर से वोटकास कर लिया है और इसके साथ ही आप देख रहेंगे ये द्रश्य उनके परिवार के गजिन्दुशिंग शेखाव है इसमें जन्रता ही भागय विदा था है तो यहां पर उन्होंने काफी देड़ लाइन में रहकर अपना वोट डाला अपने परिवार के साथ आए तो हम लगातार आपको अपडेट दे रहे हैं मद्दान के अंदर पर तो अलग-अलग दर्श्य देख रहे हैं आप ये चौमू विदान सबाक्षेतर के एक पोलिंगी बूत का ये एक दरश्य है और यहां का प्रतिशत 9.8 प्रतिशत इस पोलिंग बूत का एक दर्श्य चौमू में भी मद्दान के अंदर पर लंगी कतारे चल रही है लंबी कतारे लगी हुई है लोग यहां पर लगातार मद्दान के प्रति उत्सा दिखा रहे हैं और डूंगरपूर विदान सबाक्षेतर में भी मद्दान प्रक्रिया जा रही है तो डूंगरपूर विदान सबाक्षेतर में खास्तोर पर बुजूर्गों में उत्सा दिखा जा रहा है तो कहीं युवा ज़्यादा संक्या में दिख रहे हैं और वहाँ दामडी में 101 साल की मोहन कमर ने मदान किया है बहुत बड़ी बात होती है और मजूला में 96 वर्शिय रूपली ने भी मदान किया है तो 96 वर्शिय एक महिला 101 साल के वरद बुजरग जब मदान करते हैं तो ये प्रेणा देता है उन्य युवाओं को जो घर से नहीं निकलते मद्दान करने के लिए तो ये एक बहुत बड़ी प्रेणा होती है जब हमारे बुजर्ग उम्र के इस आंकड़े को छूने के बाद भी मद्दान के प्रतिय उत्सा दिखाते हैं और ये प्रेणा देते ह कि हर पांच साल बाद जो एक परवाता है जुसके जरी हम अपने सरकार चूनते हैं हालांकि उसके पांच साल बाद वो ही जनता जो भाग्य-विदाता होती है वो अपने कामों के लिए जरूर उन्ही प्रतिये बावश्यों के पास जाती है लेकिन ये तया करता है कि आप कि न कि वी प्रत्याश्यों को चुन रहे हैं वह भविश्य में आप की किन सुविधाओं के लिए किन समस्याओं के लिए हमेशा सामने खड़े रहेंगे तो ये मतदान का जो पर्व होता है वह सब कुछ कि उस्ताय करता है तो लगातार हम आपको आखड़े भी बता रहे हैं अपडेट्स भी बता रहे हैं और फिलहाल आपको एक